Hello guys, welcome back to my YouTube channel tirdiya classes. तो दोस्तों आज अपने पढ़ने वाले हैं शीशम क्रॉप के अंदर लगने वाली डिजीज़ के बारे में, यानी कि जो आपकी तिल क्रॉप है उसके अंदर कौन कौन सी डिजीज़ लगती है, तो उसके बारे में अपने आज डिटेल से स्टडी करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है गोविंद तिरदिया और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल tirdiya classes. तो दोस्तों जब भी अपने बात करते हैं कि शीशम क्रॉप की डिजीज़ के बारे में, तो सबसे पहले आपके माइंड में एक ही डिजीज़ आती है, वो है phyllody. यानी कि अपने जो आपकी जो तिल क्रॉप है, जो शीशम क्रॉप है, इसको अपने पढ़ते ही phyllody डिजीज़ के लिए है, क्योंकि जो शीशम के अंदर अगर डिजीज़ से रिलेटेड क्वेश्चन आता है तो वो phyllody जो आपकी डिजीज़ है इसके अंदर से ही आता है। ठीक है, तो इस डिजीज़ को अपने डिटेल से पढ़ेंगे और इसके अलावा दो तीन और डिजीज़ है वो भी आपको मैं बता दूंगा, लेकिन आपको ध्यान जो है मोस्टली इस पर ही रखना है, क्योंकि क्वेश्चन जो आता है आपका इसी डिजीज़ से आता है। ठीक है, तो phyllody जो डिजीज़ है आपकी शीशम की, उसका जो कॉजल ऑर्गेनिज्म है वो है फाइटोप्लाज्मा, यानी कि ये किस किसे होती है, फाइटोप्लाज्मा जो एक आपका माइकोप्लाज्मा लाइक ऑर्गेनिज्म होता है फाइटोप्लाज्मा। तो फाइटोप्लाज्मा इसका कॉजल ऑर्गेनिज्म है, यानी कि जो phyllody जो शीशम की आपकी डिजीज है वो किससे होती है, फाइटोप्लाज्मा से। तो मैंने आपको बताया था कि जैसे वायरल डिजीज़ होगी, फाइटोप्लाज्मा, माइकोप्लाज्मा, ये सारी डिजीज़ होती है ना, तो ये इनका एक वेक्टर होता है, इनका एक वाहक होता है, यानी कि ये खुद एक एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र नहीं होते, एक जगह से दूसरी जगह नहीं जाते चलकर। तो इनको एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र करने का जो काम करता है वो वेक्टर करता है, जिसको अपना वाहक बोलते हैं हिंदी में। तो आपका जो फाइटोप्लाज्मा का जो वेक्टर रहेगा वो रहेगा लीफ हॉपर। क्या होता है, फाइटोप्लाज्मा का जो वेक्टर होता है वो लीफ हॉपर होता है। ठीक है, ये तो आपको याद रखना ही है कि इसका कॉजल ऑर्गेनिज्म फाइटोप्लाज्मा है और इसका वेक्टर लीफ हॉपर है। आपको लीफ हॉपर कौन सा है वो भी याद रखना है, लीफ हॉपर भी बहुत सारे होते हैं। ठीक है, तो ओरोसियस एल्बी सिंक्टस होता है। तो यहाँ से तीन क्वेश्चन बढ़ रहे हैं, इसलिए कह रहा कह रहा हूँ कि यानी कि phyllody डिजीज जो आपकी, इससे हर टाइप के क्वेश्चन पूछे गए हैं अभी तक। ठीक है, तो इसलिए यहाँ से तीन क्वेश्चन, एक तो phyllody जो शीशम की डिजीज, एक तो है कि phyllody जो डिजीज है वो किस क्रॉप के अंदर लगती है, पहला क्वेश्चन शीशम के अंदर। दूसरा है कि उसका कॉजल ऑर्गेनिज्म फाइटोप्लाज्मा। तीसरा क्वेश्चन है कि उसका वेक्टर कौन सा है, लीफ हॉपर। चौथा क्वेश्चन जो है आपका लीफ हॉपर का जो नाम है ना, ओरोसियस एल्बिसिंक्टस, ये भी याद करना है, क्योंकि क्या होता है कि जब ऑप्शन ऑप्शन में कई बार सीधा लीफ हॉपर नहीं आता, यानी कि पूछ लिया जाता है कि फाइटोप्लाज्मा जो है इसका वेक्टर कौन सा है phyllody डिजीज़ का, तो लीफ हॉपर ने आकर आपको ऑप्शन में आपको ओरोसियस एल्बिसिंक्टस भी देखने को मिलेगा। तो ये भी आपको याद रखना है, ओरोसियस एल्बिसिंक्टस जो लीफ हॉपर है जो फाइटोप्लाज्मा को एक जगह से दूसरे जगह ले जाने का काम करता है। ठीक है दोस्तों, यहाँ तक क्लियर है।
फिर इसके जो मेन सिम्टम्स आते हैं ना वो पढ़ते हैं, सिम्टम्स क्या होते हैं। तो इनके इसके जो डिजीज़ के जो मेन सिम्टम्स आते हैं, जो आपका फ्लोरल पार्ट्स होते हैं ना, फ्लोरल पार्ट्स, वहाँ पर इसके सबसे ज़्यादा आपके सिम्टम्स देखने को मिलते हैं, मेनली सिम्टम्स वहीं पर। क्या होता है, जितने भी जो फ्लोरल पार्ट्स होते हैं ना वो एक ग्रीन लीफी लाइक स्ट्रक्चर के अंदर कन्वर्ट हो जाते हैं, यानी कि जितने भी फ्लोरल पार्ट्स है वो एक ग्रीन जो पत्तियाँ होती हैं लीफ लाइक स्ट्रक्चर उसके अंदर एक मतलब कन्वर्ट हो जाते हैं, ठीक है। और उसके बाद में क्या है, उसमें अलग अलग फ्लोरल पार्ट्स में वैन क्लियरिंग आपको देखने को मिलती है, ठीक है। सीवियर इन्फेक्शन होता है इस डिजीज़ का, जब सीवियर इन्फेक्शन होता है ना उस टाइम क्या होता है कि पूरा का पूरा जो आपका इन्फ्लोरेसेंस है, इन्फ्लोरेसेंस का मतलब है कि जो जितने भी आपके फ्लोरल पार्ट्स होते हैं वो पूरा का पूरा आपका इन्फ्लोरेसेंस है वो किस में कन्वर्ट हो जाता है, short twisted leaves closely arranged on stem with short internodes. कहने का मतलब ये है कि जो इन्फ्लोरेसेंस जो पार्ट है आपका, जो फ्लोरल ऑर्गन्स वाला पार्ट है, वहाँ पर क्या हो जाता है कि वो लीफी लाइक स्ट्रक्चर के अंदर कन्वर्ट हो जाती है, ठीक है। जो पत्तियाँ होती है वो आपकी छोटी हो जाती है, ट्विस्टेड हो जाती है, साइज में पत्तियाँ छोटी हो जाती है और ट्विस्टेड हो जाती है, यानी कि मुड़ जाती है। और जो इंटरनोड्स होता है वो छोटा हो जाता है, यानी कि स्टेम जो होता है छोटा हो जाता है। तो वो आपको ऊपर मतलब वैसे स्ट्रक्चर दिखने को मिलती है लीफी लाइक स्ट्रक्चर के अंदर, पत्तियाँ छोटी हो जाती है, इंटरनोड छोटा हो जाता है, ठीक है। और फिर क्या होता है कि विचेज ब्रूम जैसी आपको लास्ट में स्ट्रक्चर दिखती है, ऐसा लगता है जैसे विचेज ब्रूम वो वाली हो, है ना, ग्रीन लीफी स्ट्रक्चर इसको बोलते हैं, ठीक है। इसमें अगर कैप्सूल बन गए, ठीक है, तो कैप्सूल आपको पता फ्रूट का टाइप होता है शीशम का, अगर कैप्सूल बन गए ना, ठीक है, तो जो कैप्सूल जो लोअर पोर्शन होता है ना प्लांट का, वहाँ पर अगर कैप्सूल बन भी गए तो उसके अंदर जो यील्ड है उस उसमें मतलब कहने का मतलब कि जो क्वालिटी सीड्स है ना वो आपको नहीं मिलेंगे। कैप्सूल के अंदर जो सीड्स मिलेंगे वो आपको क्वालिटी सीड्स नहीं मिलेंगे, वो आपको ख़राब सीड्स मिलेंगे, ठीक है, कैप्सूल बन गए। तो ये सिम्टम्स थे phyllody of sesame के, ठीक है। तो ये आप जैसे इमेज में देख सकते हो, ये मैंने आपको बताया कि एक ग्रीन लीफी लाइक स्ट्रक्चर के अंदर ये जो इस टाइप की स्ट्रक्चर बन जाती है, यानी कि ये पत्तियाँ हैं ना ये शॉर्ट हो जाती है, ट्विस्टेड हो जाती है, ठीक है। इंटरनोड आपका होता है ना ये छोटा हो जाता है, एक लीफ लाइक स्ट्रक्चर के अंदर आपकी ये कन्वर्ट हो जाता है पूरा प्लांट, ठीक है, लीफी लाइक स्ट्रक्चर के। तो ये इसका मेजर सिम्टम है। और कैप्सूल जो होते हैं ना, अगर बनते हैं ना नीचे वाली साइड में कैप्सूल बनते हैं तो उनकी जो क्वालिटी है वो ख़राब हो जाती है, अच्छे नहीं बनते, ठीक है, इस टाइप से। तो ये इसका मेजर सिम्टम है। ये भी क्वेश्चन आता है कि phyllody डिजीज का सिम्टम्स यानी कि ग्रीन लीफी लाइक स्ट्रक्चर के अंदर कन्वर्ट हो जाते हैं फ्लोरल जो पार्ट्स होते हैं, तो ये भी यहाँ से भी क्वेश्चन आया हुआ है, ये भी आपको याद रखना है। अब मैनेजमेंट, मैनेजमेंट कैसे करेंगे, क्या मैनेजमेंट जो प्रैक्टिसेस है इसके, ठीक है। तो क्या करेंगे, जो भी आपके इन्फेक्टेड प्लांट्स जो मिलेंगे इस डिजीज से उनको अपने रिमूव कर देंगे, यानी कि हटा देंगे और डिस्ट्रॉय कर देंगे, ठीक है। तो मैंने कहा था कि जो डिजीज वेक्टर से होती है, जैसे वायरल डिजीज होगी फाइटोप्लाज्मा, तो अपने डायरेक्ट फाइटोप्लाज्मा को नहीं कंटेक्ट वो कंट्रोल कर सकते, ठीक है। तो उसके लिए अपने क्या करेंगे, उसको एक जगह से दूसरे जगह ले जाने वाला जो वेक्टर है ना उसका कंट्रोल करेंगे, तो उसका कंट्रोल हो जाएगा तो अपने आप जो इस डिजीज़ का इंसिडेंस है वो नहीं मिलेगा, ठीक है, कंट्रोल हो जाएगी। तो वेक्टर कंट्रोल करेंगे, यानी कि लीफ ऊपर जो है आपका है उसको कंट्रोल करना है, और सी एस एल बी सिंक्टस को, ठीक है।
मोनोक्रोटोफोस है, ठीक है, छत्तीस एस एल वाली वो स्प्रे करेंगे, या फिर जो डाईमिथोइड आता है तीस ईसी वाला वो स्प्रे करेंगे। इसकी लगभग एक हेक्टर में अपने पाँच सौ एम एल लेके मोनोक्रोटोफोस या डाईमिथोइड जो है इसकी वो अपने स्प्रे कर देंगे, ठीक है। इसके अलावा अपने इंटरक्रॉपिंग कर सकते हैं सीसेम और रेड ग्राम की, यानी कि इसका अनुपात है छः अनुपात एक, ठीक है। छः अनुपात एक का मतलब है अगर छः पंक्तियाँ अपने सीसेम के लेंगे ना, छः रो, तो एक रो अपने रेड ग्राम की लेंगे। तो ये सीसेम और रेड ग्राम का अपने वो इंटरक्रॉपिंग करके भी इस डिजीज़ का अपने मैनेजमेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये याद रखना, वेक्टर कंट्रोल करने के लिए मोनोक्रोटोफोस या डाईमिथोइड या फिर इंटरक्रॉपिंग, या फिर हमने कुछ इसकी रेसिस्टेंट वैरायटीज है वो ग्रो कर सकते हैं, जैसे आपके टी एम वी फोर होगी, P K V N T eleven होगी, ये दो आपकी रेसिस्टेंट वैरायटीज है, ये भी आपको याद रखनी है, ठीक है। तो ये आपकी डिजीज थी phyllody ऑफ डिजीज, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट डिजीज है तिल की। अपने तिल को पढ़ते ही इसलिए कि इसमें phyllody डिजीज है, ठीक है। phyllody जो डिजीज है इससे हर टाइप का आपका क्वेश्चन आया हुआ है। फिर इसमें एक और डिजीज लगती है वह root rot of sesame. Root rot किससे होती है? ये होती है मैक्रोफोमिना फेजियोलिना से, ठीक है। रूट रोट ऑफ सीसेम होती है मैक्रोफोमिना फेजियोलिना से। इसके सिम्टम्स भी देख लेते हैं, क्या होता है कि सिम्टम्स जो symptoms first visible on the lower leaves and then it progress upward, यानी जो नीचे वाली पत्तियां होती है वहाँ पर आपको सबसे पहले सिम्टम्स दिखने, फिर धीरे धीरे ऊपर की ओर आते जाते हैं, ठीक है। क्या होता है, पत्तियों के अंदर येलोविंग हो जाती है, पत्तियाँ ड्रूपिंग हो जाती है और पत्तियों की डेजिकेशन हो जाती है। तो ये इसके सिम्टम्स है, ठीक है। सीवियर केस में क्या होता है, पूरा का पूरा प्लांट ही आपका डिफोलिएट हो जाता है, बैंड कर जाता है, यानी ऐसे मतलब नीचे की ओर बैंड कर जाता है, ठीक है। और लास्ट में क्या हो जाता है, फिर वो ड्राई हो जाता है पूरा का पूरा प्लांट, ठीक है। जो आपके वेस्कुलर जो बंडल्स होते हैं वो ब्राउन कलर के हो जाते हैं, ठीक है। जो आपका रूट सिस्टम है ना वो पूरा का पूरा आपका ब्राउन कलर का हो जाता है, ठीक है, रूट रोट ऑफ सीसेम के अंदर। तो ये आप इमेज में देख सकते हो, ये जो आपका प्लांट है, ठीक है, ये मतलब बैंड हो गया यहाँ ऐसे पूरा का पूरा आपका ड्राई हो गया, इस टाइप के सिम्टम्स मिलते हैं। और ये रूट के अंदर भी इस टाइप की रोटिंग आपको देखने को मिलती है। मैनेजमेंट कैसे करेंगे, समर के अंदर अपने डीप प्लाविंग कर देंगे, जो आपका समर सीजन उसमें डीप प्लाविंग कर देंगे। क्रॉप रोटेशन है वो अप्लाई करेंगे, ठीक है। कुछ सोइल अमेंडमेंट आते हैं वो जैसे एफ वाई एम हो गई आपकी साढ़े बारह टन पर हेक्टर, ये अप्लाई करेंगे, ठीक है। डिजीजेड आपका प्लांट डेब्रिस है उसको डिस्ट्रॉय कर देंगे। सीड ट्रीटमेंट कर सकते हैं अपने ट्राइकोडर्मा विरिडी से चार ग्राम पर के जी या कार्बनडाजिम या थायरम ले लेंगे दो ग्राम पर के जी के हिसाब से अपने सीड ट्रीटमेंट कर लेंगे। सोइल स्पॉट ड्रेंचिंग कर सकते हैं अपने कार्बनडाजिम से वन ग्राम पर लीटर के हिसाब से। तो ये रूट रोट ऑफ सीसेम के मैनेजमेंट थे जो आपको याद रखने हैं। फिर आपकी जो नेक्स्ट डिजीज है वो है फाइटोप्थोरा ब्लाइट ऑफ सीसेम, ठीक है। इसका जो कॉजल ऑर्गेनिज्म वो है फाइटोप्थोरा पैरासिटिका वेराइटी सीसेम। क्या है, फाइटोप्थोरा पैरासिटिका वेराइटी सीसेम इसका आपका कॉजल ऑर्गेनिज्म है, ठीक है। सिम्टम्स जो आते हैं इसके इनिशियल सिम्टम वो आपको वाटर सोक्ड स्पॉट दिख, दिखेंगे पत्तियों पर या स्टेम पर आपको वाटर सोक्ड स्पॉट दिखते हैं, ठीक है। वो स्पॉट्स जो होते हैं बाद में क्या हो जाता है, चेस्टनट ब्राउन कलर के हो जाते हैं, शुरू में आपके ब्राउन कलर के होते हैं, उसके बाद में वो ब्लैक कलर के हो जाते हैं, ठीक है। प्री मेच्योर लीफ फॉल हो जाती है, यानी कि पत्तियाँ गिर जाती है मैच्योर होने से पहले ही इसके अंदर।
आपका जो ह्यूमिड वेदर है उसके अंदर इस डिजीज़ की जो सीवियरिटी है वो सीवियरिटी है वो बढ़ जाती है, यानी कि इसका जो इंसिडेंस है इसका वो मतलब बढ़ जाता है, आक्रमण इसका जो है बढ़ जाता है। इसमें क्या होता है, जो मेन रूट होती है वो अफेक्ट होती है, ठीक है। जो आपके डिजीजेड प्लांट्स हैं वो ईजिली पुल्ड आउट हो जाते हैं, यानी उखाड़ के देखते हैं तो ईजिली पुल्ड आउट हो जाते हैं। और जो सीड्स होते हैं वो श्रिवल्ड देखने को मिलते हैं आपके, और ब्लाइटेड अपीयरेंस आपको देखने को मिलती है, ठीक है। ये देख लो आप पत्तियों पर, स्टेम पर आपको इस टाइप के वाटर सोक्ड सिम्टम्स देखने को मिलते हैं फाइटोफ्थोरा ब्लाइट के अंदर। मैनेजमेंट करेंगे, डिजीजेड पार्ट से उनको डिस्ट्रॉय कर देंगे, क्रॉप रोटेशन हो गया, या फिर अपने जो आपका अगर सीवियर केस है, सीवियर कंडीशन में अपने क्या करेंगे, तीन स्प्रे करेंगे रिडोमिल एम जेड सेवेंटी टू की, ठीक है, zero point two zero percent, या फिर हम मैंकोजेब जो हो गया zero point two zero percent, पंद्रह दिन के इंटरवल के अंदर ये दो आपके दो फंजीसाइड है इसकी अपने स्प्रे कर देंगे, तीन स्प्रे करेंगे, ठीक है। फिर नेक्स्ट आपकी जो डिजीज़ है वो है अल्टरनेरिया ब्लाइट ऑफ सीसेम। क्या है अल्टरनेरिया ब्लाइट ऑफ सीसेम का जो कॉजल ऑर्गेनिज्म है वो है Alternaria sesami. Alternaria blight of sesame का कॉजल ऑर्गेनिज्म है अल्टरनेरिया sesame, ठीक है। सिम्टम्स की बात करें तो आपको स्मॉल डार्क ब्राउन सिम्टम देखने को मिलते हैं, वाटर सॉकेट जो आपके राउंड रेगुलर लीजेंस आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। और इसमें आपको कंसेंट्रिक रिंग देखने को मिलती है पत्तियों पर, ठीक है। तो ये इसका मेजर है, अल्टरनेरिया का मेजर सिम्टम होता है कि आपको कंसेंट्रिक रिंग देखने को मिलती है पत्तियों पर, ठीक है। ठीक है, ये आपको लीजेंस जो है मिड रिब्स या जो पत्तियों की वेंस है वहाँ पर भी आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। और सीवियर केस में प्लांट जो होता है आपका डाई हो जाता है, प्लांट की आपकी डेथ हो जाती है इसमें, ठीक है। ये आप सिम्टम्स देख सकते हैं, जैसे आपकी पत्तियां इस पर आपको इस टाइप की कंसेंट्रिक जो आपकी रिंग्स है वो देखने को मिलती हैं, ठीक है, अल्टरनेरिया ब्लाइट और सीसेम के अंदर। मैनेजमेंट कैसे करेंगे, जो आपका डिजीजेड प्लांट पार्ट्स है उनको रिमूव करेंगे, बंट कर देंगे, क्रॉप रोटेशन जो वो फॉलो करेंगे, रेसिस्टेंट वैरायटीज कोई है तो वो अपने, ठीक है, उसके अलावा अपने फील्ड सैनिटेशन, ठीक है। तो ये था आपका अल्टरनेरिया ब्लाइट और सीसेम का मैनेजमेंट, ठीक है। तो ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना ही था। जो इसकी जो मेन तो आपको मैंने बताई थी phyllody, जिसके बारे में मेन क्वेश्चन उसी में से आते हैं, उसके अलावा भी तीन चार डिजीज आपको बताई, ठीक है दोस्तों। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।